हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Yoneek Classes पर। और आज हम करेंगे Mensuration. सभी बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि Mensuration जो टॉपिक है वो समझ में नहीं आता, इसलिए हम आपके लिए एक क्लास लेकर आए हैं कॉन्सेप्ट बिल्डर, जो आपको हेल्प करेगा कि आप बेसिक सीखे। सबसे पहले अगर आपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड कर लिया तो क्वेश्चन चाहे कैसे भी हों, किस भी टाइप के हों, area, perimeter, volume, one D, two D, three D shapes, सभी के सभी आप कर लेंगे जल्दी से जल्दी। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। आपने सुना होगा one D, one dimension, two dimension two D and three dimension three D. Dimension का मतलब होता है लेंथ। अगर वन डी होगी तो आप, अगर वन डी होगी तो जो लेंथ है सिर्फ वही होगी। वन डी मतलब एक लाइन, वन डी का मतलब है एक लाइन, या लाइन तो जो है वो इनफाइनाइट होती है, हम लाइन सेगमेंट कहेंगे जिसके दो एंड पॉइंट होंगे और वो एक फिक्स्ड होगी। फिक्स्ड उसका मेजरमेंट होगा। अगर आप अपनी हाइट को मेजर करते हैं तो वो एक लेंथ हो गई है, ठीक है। टू डी की बात करें तो इसमें क्या होगा, लेंथ और ब्रेथ, लेंथ और ब्रेथ बिल्कुल ठीक, और या फिर इसको विड्थ भी बोलते हैं। अब आपको पता होगा जो ये रेक्टेंगल होता है, जो ये लंबी वाली लेंथ होती है इसको हम बोलते हैं लेंथ। जो लंबी ये जिसका डायमेंशन ज़्यादा होता है उसको हम बोलते हैं लेंथ, जिसका डायमेंशन कम होता है उसको बोलते हैं ब्रेथ, ठीक है। ब्रेथ को मैंने बताया कि विड्थ भी बोलते हैं। तो टू डी भी हमने देख लिया है। टू डी में एक तो रेक्टेंगल हो गया, स्क्वायर, स्क्वायर जो है वो एक रेक्टेंगल का टाइप है जिसमें कि चारों के चारों जो आपकी साइड है वो सेम होती हैं। अगर मैं कहूँ कि स्क्वायर एक रेक्टेंगल है, अगर स्क्वायर एक रेक्टेंगल है जिसकी सभी की सभी जो साइड है वो सेम है, इसका मतलब है कि जो रेक्टेंगल है उसमें जो लेंथ और ब्रेथ अगर हम इन दोनों को इक्वल कर दिया जाए, जिसको हम डिनोट करते हैं स्क्वायर में साइड से, स्क्वायर की सारी साइड इक्वल होती है, तो ये जो इसकी लेंथ है इसको भी हमने कह दिया कि ये एस सेंटीमीटर की है, कहें कि पाँच सेंटीमीटर की है, जो ब्रेथ है वो भी पाँच सेंटीमीटर की है। तो इस केस में जो आपका रेक्टेंगल है वो एक स्क्वायर बन जाएगा। तो जो स्क्वायर होता है वो एक टाइप होता है रेक्टेंगल का।
चलिए हमने टू डी भी देख लिया कि टू डी क्या होता है, टू डायमेंशन। अब चलते हैं थ्री डी। थ्री डी में क्या होता है कि आपकी तीन डायमेंशन होती है, लेंथ, विड्थ और एक आ जाती है हाइट। हाइट और इसका एग्जाम्पल है क्यूबॉइड, जो कि रेक्टेंगल को, रेक्टेंगल से ही बनेगा। अगर हम रेक्टेंगल में हाइट दे दें तो बन जाएगा आपका क्यूबॉइड। और अगर हम स्क्वायर में हाइट दे दें, क्योंकि जो स्क्वायर है वो सभी के सभी उसकी साइड सेम होगी, तो जो क्यूब है ना उसको भी हमें सेम ही हाइट देनी पड़ेगी। अगर पाँच सेंटीमीटर का आपका स्क्वायर है तो उसको आपको पाँच सेंटीमीटर की हाइट देने पर वो फाइव सेंटीमीटर का क्यूब बन जाएगा। फाइव सेंटीमीटर का क्यूब कहना गलत होगा, क्योंकि जो थ्री डी होती हैं उनकी डायमेंशन हम मेज़र कर, कैसे करते हैं वो भी देखेंगे। जो वन डी होती है वो हो गया आपका पाँच सेंटीमीटर का हाइट, मान लीजिए हाइट तो आपकी नहीं होगी, पाँच फुट कह सकते हैं हम उसे। तो हमने क्या किया, सेंटीमीटर यूज़ किया। अगर हम इसके एरिया को देखेंगे टू डी के, तो हम क्या यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और थ्री डी में क्या होगा, थ्री डी में आपकी वॉल्यूम आ जाएगी, तो हम क्या कहेंगे कि सेंटीमीटर क्यूब का यूज़ करेंगे। जो फर्स्ट डायमेंशन है उसमें हमने लेंथ बता दी आपको कि लेंथ होती है सिर्फ। लेंथ के साथ साथ हम क्या कहेंगे कि फर्स्ट फर्स्ट जो वन डी होगी उसका हम सिर्फ पैरामीटर निकाल सकते हैं। हम एग्जाम्पल देखेंगे, आप इनको ध्यान से सुने एक बार, फिर हम एग्जाम्पल की तरफ जाएंगे। ये काफ़ी अजीब सा हो गया, लेकिन आप सुनते रहें और समझते रहें। तो जो वन डी है उसको हम पैरामीटर कैलकुलेट कर सकते हैं सिर्फ, क्योंकि हमारे पास सिर्फ लेंथ लेंथ है। और पैरामीटर को कहेंगे कि जो भी हमारा, जो भी हमारी शेप होती है उसकी हम बाउंड्रीज को अगर उनका सम करें, बाउंड्रीज का, उसी को हम पैरामीटर कहते हैं। पैरामीटर के आपने क्वेश्चन देखे होंगे कि एक प्लॉट है खाली या फिर गार्डन है, उसके अगर फेंसिंग की जाती है, बाहर से उसको तारे लगाई जाती हैं कि कोई अंदर एंटर ना कर सके, तो इस केस में हम कितनी लंबी तारे लगाएंगे अगर हमें सिर्फ एक बाउंड्री करनी होगी तो वॉल के ऊपर, तो उस केस में हम लेते हैं पैरामीटर। मुझे लगता है कि आप पैरामीटर समझ गए होंगे। और पैरामीटर का अगर एग्जांपल लें तो एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि आपके पास, आप अगर ईयरफोन से सुन रहे होंगे इस वीडियो को, तो रीसाइजिंग का एक क्वेश्चन बन सकता है कि एक ट्रायंगल को रीसाइज कर दिया गया, सर्कल बना दिया गया या रेक्टेंगल बना दिया गया, ठीक है। अगर इसका जो पेरीमीटर है वही सेम पेरीमीटर इसका होगा। आप ईयरफोन ले अपनी और ईयरफोन से या फिर कोई थ्रेड ले, उससे अगर आप सर्कल बनाएंगे उसी लेंथ का, उसी लेंथ से आप एक ट्रायंगल भी बना सकते हैं, एक रेक्टेंगल भी बना सकते हैं। तो इन तीनों केस में क्या होगा, इन तीनों का जो पेरीमीटर है वो हमेशा सेम रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं टू डी शेप जो होती है। टू डी में आप पेरीमीटर भी कैलकुलेट कर सकते हैं और एरिया, दोनों चीज़ कैलकुलेट कर सकते हैं। एरिया में हम देखेंगे कि अगर आप टाइल लगाते हैं, टाइल का क्वेश्चन बनता है एरिया से कि आपका जो फ्लोर है, नंबर ऑफ टाइल्स निकालनी होती है आपको, तो वो क्वेश्चन एक बनता है। जो फ्लोर है उसका एरिया कितना होगा। और इन केस में हम ऐसे क्वेश्चंस क्यों आते हैं, मान लीजिए जो टाइल है वो आपकी काफ़ी महंगी आती है, एक टाइल है सपोज कीजिए कि वो पाँच सौ रुपये की आती है, ठीक है, और जो आपका फ्लोर है उसकी जो लेंथ और ब्रेथ आपको पता है, तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं अप्रोक्सीमेट जो कितनी टाइल्स लगेंगी। अप्रोक्सीमेट का मतलब है कि अगर कुछ टूट फूट जाती है उसको हम लेकर चले, अगर वो टूट फूटती नहीं है तो हम एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं कि आपको कितनी नंबर ऑफ टाइल्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसमें एक एरिया का भी क्वेश्चन बनता है, टू डी जो होंगी शेप्स, या फिर एरिया में एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि आप पेंटर है, आप पेंट कराना चाहते हैं अपने रूम को, तो आप वो जो कॉस्ट लेता है वो ना पर मीटर स्क्वायर से लेता है कि कितने स्क्वायर में, अगर एक मीटर का स्क्वायर है आपका, one metre one metre one metre one metre, अगर वो इतने को कलर करता है तो अगर मान लीजिए वो पाँच रुपये लेता है या फिर पचास लेता है, कुछ भी आप कॉस्ट मान लीजिए, इसके अकॉर्डिंग वो पैसे लेगा आपसे। और आपको रूम में कराना है, एक रूम है, तो आप इस केस में क्या होता है कि जो एरिया है ना, ये ये तो थ्री डी में आ गया वैसे तो, तो ये भी आप ध्यान से सुन लीजिए। इस केस में क्या होगा कि आपकी जो फोर वॉल्स हैं वो तो होंगी ही होंगी साथ के साथ, प्लस आप में जो रूफ है ना उसको भी कलर कराएंगे, क्योंकि जो फर्श है उसको तो आप कलर करा नहीं पाएंगे। तो और अगर इसको आप टू डी के साथ में सम, के हिसाब से समझना चाहें तो ये देख लीजिए कि जो पेंट होगा वो आपके रेक्टेंगल, मतलब कि एक एग्जांपल लेते हैं वॉल का जो आपकी रेक्टेंगल कलर की है, चारों के चारों वॉल आपकी रेक्टेंगल की ही मिलेंगी, तो उनको वो कलर करेगा और जो रूफ है उसको भी कलर करेगा वो जो भी रेक्टेंगल की है। तो आप एरिया से भी इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो चार प्लस एक रूफ, ये बिल्कुल ध्यान से समझे क्योंकि फ्लोर को तो वो कलर करेगा नहीं, चार रूफ को और एक चार वॉल को और एक रूफ को कलर करेगा, ठीक है। और एरिया जो होगा वो जैसे कि आप रेक्टेंगल का जो फॉर्मूला होता है आपको पता है, वो होता है एल इंटू बी। अगर लेंथ आपकी पाँच मीटर है, ब्रेथ आपकी पाँच आपकी छः मीटर है, तो जो एरिया होगा वो मीटर स्क्वायर में कैलकुलेट होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एम से एम को हम इंटू कर रहे हैं तो एम स्क्वायर हो जाता है, तो ये टू दो डायमेंशन हो गई तो इसको टू डी बोलेंगे, ठीक है। और अगर अगर मैं कहूँ कि जो लेंथ और ब्रेथ है वो इक्वल है तो आपका स्क्वायर बन जाएगा। और मैंने जैसे कि बताया था कि इसको साइड से भी आप डिनोट कर देते हैं। अगर जो इसका क्यूब इसका जो क्यूब बनेगा उसमें आप इसी साइड को आप एज से डिनोट करेंगे, ठीक है। जो फॉर्मूले, वरना जो कॉन्सेप्ट की बात है वो सब कुछ सेम है, बिल्कुल सारी चीज़ें ए टू जेड ये सेम है। तो यही फॉर्मूला अगर लगाएंगे आप साइड इंटू साइड, साइड का स्क्वायर, ये फॉर्मूला आपको याद होगा। अगर हम कहते हैं कि ये पाँच मीटर है और जो ब्रेथ है वो भी पाँच ही मीटर है, तो ये मीटर स्क्वायर ये आपका पच्चीस आ जाएगा और पाँच तीस, ये तीस मीटर स्क्वायर आ जाएगा, मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर। तो आपने ये देख लिया कि जो टू डी शेप्स होंगी उनका जो एरिया है या फिर जो थ्री डी है उसका भी जो एरिया है वो मीटर स्क्वायर में ही आएगा। और इसके बाद चलेंगे थ्री डी। थ्री डी जो शेप्स हैं वो कैसे बनती है उसका एग्जाम्पल देखेंगे, रियल लाइफ एग्जाम्पल। एक तो आप देखिए कि मैंने वॉल बताया था, आपके रूम में वॉल होगी, दीवार, आपका गेट होगा रेक्टेंगल कलर का, आपके हाथ में जो मोबाइल है उसकी जो स्क्रीन है वो भी रेक्टेंगल कलर की है। अगर आप नोट कर रहे होंगे इस टाइम पर जो आपके पास कॉपी है वो भी रेक्टेंगल कलर की है, ठीक है। तो जो हमारी थ्री डी शेप होती है ना वो टू डी से ही बनी हुई है। कैसे बनी हुई है देखते हैं। अगर आपके पास कॉपी नहीं है तो कॉपी ले आइए और देखिए ये आपका पेज है। लास्ट आप एकदम से लास्ट पेज खोल लीजिए। लास्ट पेज के ऊपर एक पेज रखेंगे, उसके ऊपर एक पेज रखेंगे तो आपको एक विड्थ मिल जाएगी इसकी। आप कहेंगे कि मेरी जो कॉपी है वो इतनी मोटी है, है ना। जितने ज़्यादा आप पेज रखते जाएंगे वो उतनी मोटी हो जाएगी। और ये हमारी जो लैंग्वेज है उसमें तो हम कहेंगे कि ये विड्थ है, लेकिन हम क्या कह, हम कर क्या रहे हैं इसमें, हम एक पेज के ऊपर एक पेज रख रहे हैं, उस पेज के ऊपर एक पेज रख रहे हैं, तो हम एक जो रेक्टेंगल है, हमारा जो रेक्टेंगल पेज है सबसे लास्ट वाला, उसको हम एक ऊपर हाइट देते जा रहे हैं, हाइट दे रहे हैं हम नंबर ऑफ पेजेस की। अगर मैं एक पेज के ऊपर पाँच पेज, पाँच नहीं सपोज करो पचास या पाँच सौ पेज रखता हूँ तो उसकी हाइट मिल जाती है। आप कहते हैं कि मेरी जो कॉपी है उसमें सौ पेज है, आप पीछे देख सकते हैं सौ एक सौ बीस पेज होंगे। अगर ज़्यादा रुपए की होगी तो उतनी आपकी जो मोटाई है, विड्थ है, वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। जो विड्थ मैं यूज़ कर रहा हूँ बोलने के लिए वो अपनी लैंग्वेज में है, लेकिन जो मैथ की लैंग्वेज है उसमें हम इसे हाइट बोलेंगे कि एक पेज के ऊपर एक पेज रख रहे हैं, उसके ऊपर एक पेज रख रहे हैं। तो इस केस में आप एक रेक्टेंगल को जब एक हाइट देते हैं जो कि थर्ड डायमेंशन है, जो टू डी डायमेंशन थी हमारी, जो टू डी डायमेंशन थी रेक्टेंगल, उसको आप हाइट दे रहे हैं जो कि प्लस अगर मैं एक न्यू डायमेंशन को जोड़ देता हूँ हाइट को, तो वो फॉर्म हो जाता है थ्री डायमेंशन। थ्री डायमेंशन मतलब वो बन जाएगा क्यूबॉइड। देखिए जो आप जिस रूम में बैठे हैं वो एक क्यूबॉइड शेप में है। जो आपका फ्लोर है आपके सामने, मैं सपोज कर रहा हूँ कि ये जो लेंथ है वो आपके सामने नीचे जो फर्श है, फ्लोर है, वो चौड़ाई जिसको आप बोल रहे होंगे वो लेंथ है जो कि लंबी है सबसे, और जो साइड वाली है लेफ्ट साइड या फिर राइट साइड, वो होगी आपकी ब्रेथ, ठीक है। तो जो आपका फ्लोर है वो क्या है, रेक्टेंगल फॉर्म में है। अगर आप उसे एक हाइट दे देते हैं, ये देखिए यहाँ से समझते हैं और देखते जाइएगा रियल लाइफ, ये आपका फ्लोर है, ठीक है, ये होगी लेंथ, ये होगी ब्रेथ या फिर जिसको आप बोलते हैं विड्थ। आप देखिए ये जो कॉर्नर से जो ऊपर की तरफ लाइन जा रही है रूफ तक, ये आपकी रूफ आ जाएगी। रूफ भी कैसी है, सेम ऐसी है बिल्कुल, जैसा आपका फ्लोर होगा वैसी आपकी रूफ होगी रेक्टेंगल साइज की। जो बीच में आप ये जो चीज़ आ रही है, ये आप हाइट दे रहे हैं एक रेक्टेंगल शेप को, तो वो कैसी बन जाएगी, वो एक क्यूबॉइड शेप की बन जाएगी। तो जो आपका रूम है, मैं ये मानकर चल रहा हूँ आपका जो फ्लोर है उसमें जो लेंथ और जो विड्थ या फिर ब्रेथ है वो इक्वल साइज की नहीं है। अगर इक्वल साइज की भी होगी ना तो जो हाइट है ना वो भी आपकी इक्वल नहीं है लेंथ या फिर ब्रेथ के। तो इस केस में क्या होगा, आपका जो रूम है वो एक क्यूबॉइड की शेप में होगा। क्यूबॉइड के और भी एग्जांपल लेते हैं। आपकी ज्योमेट्री बॉक्स होगी क्यूबॉइड शेप में है, जो डोर है, दरवाज़ा है, वो भी क्यूबॉइड की शेप में है, रूम है आपका वो भी, जो आपकी रजिस्टर या कॉपी है वो भी आपकी क्यूबॉइड शेप में है, माचिस है, मैच स्टिक बॉक्स वो भी क्यूबॉइड शेप में है। ठीक है, तो आपने क्यूबॉइड शेप को समझ लिया है। और जो थ्री डी शेप है, सबसे पहले ली है हमने क्यूबॉइड शेप। क्यूबॉइड शेप लिया आपने, तो आपने अभी तक सीखा है पेरीमीटर क्या होता है, एरिया क्या होता है, और अब हम सीखेंगे कि वॉल्यूम क्या होती है। वॉल्यूम का मतलब है कैपेसिटी। अगर आप एक लीटर की पेप्सी लेते हैं, एक लीटर का दूध लेते हैं, तो जो बोतल होती है उसमें कितना, कितने अमाउंट में दूध या फिर जो आपकी पानी है वो आता है, उसी को हम बोलते हैं वॉल्यूम। अगर जिस रूम में आप बैठे हैं अगर उसको स्विमिंग पूल बनाना हो तो जितना पानी आपके रूम में आएगा उसी को हम बोलेंगे वॉल्यूम। अगर हाँ, तो आप मुझे लग रहा है समझ गए होंगे। और आ, हम दो कंटेनर लेते हैं, हम एक बाउल लेते हैं बड़े वाला, एक मिनट, अगर हम एक बाउल लेते हैं बड़े वाला और एक हम बड़े वाला ग्लास ले लेते हैं, या फिर मैं कहूँ कि एक बोतल ले लेते हैं, अगर दोनों में उतना ही पानी आता है, अगर आप इसका पानी इसमें डाल देते हैं, मान लीजिए ये एम्प्टी है, ये खाली है, और ये जो आपका गिलास है ये फुल है, पानी से भरा हुआ है। अगर आप इस पानी पूरी जितना इस गिलास में पानी है उसको आप इस बाउल में, इस कटोरी में अगर आप डाल देते हैं और इस ये कटोरी भी बिल्कुल ऊपर तक आ जाती है, पूरी फुल हो जाती है, तो हम कहेंगे इन दोनों की जो कैपेसिटी है या फिर जो वॉल्यूम है वो सेम है। ठीक है, तो जो थ्री डी है, थ्री डी आपकी डायमेंशंस जो भी शेप्स हैं उनमें क्या होता है, पेरीमीटर भी होता है, एरिया भी होता है और वॉल्यूम भी होती है। ठीक है, वॉल्यूम को हम किस में मेज़र करते हैं? तो आपने देखा कि जो रूम है, रूम में जो फ्लोर है वो कैसा था, रेक्टेंगल साइज का था। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। आपने इसको क्या दे दी, एक हाइट प्रोवाइड करा दी, तो इनटू एच। तो हम कहेंगे कि फाइव, फाइव नहीं कुछ भी कह लो कि एल जो मीटर है, एल मीटर लेंथ है आपकी, बी मीटर ब्रेथ है और एच मीटर हाइट है। तो जब आप इन तीनों को इनटू करेंगे तो जो वॉल्यूम आएगी वो मीटर क्यूब में आएगी। ठीक है, तो आपने आज सीखा जो पेरीमीटर है वो मीटर वन डी सिर्फ मीटर में कैलकुलेट होगा, एरिया जो है वो कैसे कैलकुलेट होगा मीटर स्क्वायर में, और जो वॉल्यूम है वो कैसे कैलकुलेट होगी मीटर क्यूब में। आपने अभी देखा है कि सबसे पहले मैंने रेक्टेंगल का एग्जांपल लिया, ऐसे ही जो सेम प्रोसेस है आपको क्यूब भी समझ में आ गया होगा बिल्कुल, जिसकी इक्वल साइड होती है। अगर मैं कहूँ कि आपका जो रूम है वो जो फ्लोर है वो उसकी जो लेंथ और ब्रेथ है वो इक्वल होती, साथ में जो तीसरा डायमेंशन है जिसकी जो हाइट है आपकी जो वॉल है उसकी हाइट, मतलब कि जो एक कॉर्नर वाली ये जो लेंथ है ये भी अगर कैसी होती, सेम होती, तो आप एक क्यूब में बैठे हुए होते। इस कॉन्सेप्ट की मदद से आप सारे फॉर्मूले चुटकियों में सीख जाएंगे, ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगने वाला है। तो हम सबसे पहले देखते हैं क्यूबॉइड से स्टार्ट, स्टार्ट करेंगे और आप अपने रूम में बैठे-बैठे देखते जाना, मैच करते जाना कैसे कैसे क्या हो रहा है। जो ये फ्लोर है, ये मैंने कहा कि ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, जो फ्लोर है वो उसका जो एरिया है वो कैसा हो जाएगा, वो हो जाएगा लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, इसके ऊपर जो रूफ है वो बिल्कुल सेम वैसे ही आपकी लेंथ होगी जो फ्लोर की है और वैसे ही ब्रेथ होगी जो कि फ्लोर की है। तो हम कहेंगे L plus B length into breadth और इसका एरिया लेंथ इनटू ब्रेथ, ये कितना हो गया two L B length into breadth. और जब आपने हाइट दी तो जो भी आपके सामने वॉल है, मैं मान रहा हूँ कि जो ये लेंथ है ना बड़ी वाली लेंथ, ये, ये जो वॉल है ऐसी है आपके सामने, और इस यहाँ पर इसको हाइट है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, इसका एरिया हो जाएगा एच इंटू एल या एल इंटू एच, बात तो एक ही है। और जो आपके पीछे वाली वॉल है उसका भी सेम ऐसा ही सेम एरिया होगा, मैच कर ले बिल्कुल। अगर यहाँ पर ये लेंथ है तो यहाँ पर भी यही लेंथ होगी, बिल्कुल ये लेंथ होगी, और ये ब्रेथ है तो यहाँ पर भी ये ब्रेथ ही होगी। तो टू एच एल हो गया सामने वाली वॉल और पीछे वाली बैक वाली वॉल टू एच एल। और आपके राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर क्या है, ये एच है, हाइट है। ये वाली वॉल को आप आपके जो राइट साइड वाली जो वॉल है ये हाइट होगी, और जैसे ही आपकी जो फ्लोर है रेक्टेंगल में वैसे ही यहाँ पर ब्रेथ होगी बी। तो इसका जो एरिया है वो क्या होगा, बी इंटू एच। अगर लेफ्ट साइड में बी इंटू एच है तो राइट साइड में भी बिल्कुल सेम एरिया होगा बी इंटू एच। तो अब हम सब इनको क्या करेंगे, इंटू करेंगे। तो देखिए जो आप एक क्यूबॉइड में बैठे हुए हैं तो इसका जो टोटल सरफेस एरिया है, टोटल सरफेस एरिया का मतलब होता है जितने भी आपकी इसकी वॉल्स हैं, फ्लोर है और रूफ है, सबको मिला दिया जाए, सबके एरिया को, तो उसको हम बोलते हैं total surface area. T S A से हम इसको डिनोट करते हैं। और सबसे पहले हम देखेंगे कि हमने क्या किया था, हमने लेंथ इनटू ब्रेथ फ्लोर वाली हमने यूज़ करी थी टू एल बी, और फिर हमने कौन सी कैलकुलेट की थी, हमने कैलकुलेट की थी ये सामने वाली टू एच एल, इसको हम जोड़ देंगे टू एच एल प्लस ये बी एच वाली यूज़ की थी हमने सबसे लास्ट में, दो बी एच हो जाएंगे आपके राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड, तो टू बी एच। आपका जो फॉर्मूला बन के आ गया क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया का वो ये है। अगर हम कॉमन लेते हैं two into L B plus B H plus H L, ये आपका टोटल सरफेस हो गया किसका, क्यूबॉइड का।
क्यूबॉइड का हो गया है बिल्कुल, याद भी आपको होगा। वॉल्यूम भी हमने देखी थी, हमने क्या किया था, ये लेंथ इनटू ब्रेथ जो आपका फ्लोर है उसको एक हाइट दी थी एच से, तो जो वॉल्यूम है वो क्या हो जाएगी, जो वॉल्यूम है क्यूबॉइड की वो क्या होगी, L into B into H, length into breadth into height, ठीक है। देन नेक्स्ट एक सरफेस एरिया आता है, वो होता है कर्व्ड सरफेस एरिया, जिसको आप बोलते हैं लेटरल सरफेस एरिया, या फिर आप बोलते हैं एरिया ऑफ फोर वॉल्स। तीनों एक ही बात है, कुछ भी बोलो आप। अब जिस रूम में आप बैठे हैं जिसमें जितने भी चारों वॉल्स हैं उनका जो एरिया है उसी को हम बोलते हैं lateral surface area, curved surface area या फिर एरिया ऑफ फोर वॉल्स। तो वो क्या होता है, इसके लिए ट्रिक देखिए कि ट्रिक क्या है। जो क्यूबॉइड है उसकी क्यूबॉइड के लिए क्या करें आप, आप रेक्टेंगल का फॉर्मूला लिखें two into L plus B, ये एरिया का फॉर्मूला है, और इनटू कर दें इसे एच से, ठीक है। तो आपको मिल जाएगा curved surface area of cuboid. तो हमने ये सब हमने सीखा है। ये क्यूबॉइड शेप का है, लेंथ, लेंथ, ब्रेथ और हाइट है, बिल्कुल आपकी रूम की तरह। और total surface, total surface area ये बताया था two into L B plus B H plus H L, और स्क्वायर यूनिट्स में आएगा, मीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर, कुछ भी। फिर देखा हमने लेटरल सरफेस एरिया जो कि मैंने बताया था two into L plus B, rectangle का formula into H, height H हम दे देंगे। या फिर मैंने इसको बताया था area of four vertical faces, या कहें कि area of four walls, curved surface area या फिर लेटरल सरफेस एरिया। और डायगोनल, डायगोनल देखते हैं। एक क्वेश्चन आ सकता है कि एक क्यूबॉइड में हमें एक रोड को फिक्स करना है, जो कि ऐसी कौन सी या फिर कितने लेंथ की रोड होगी जो कि सबसे ज़्यादा मैक्सिमम लेंथ की हम रोड को फिक्स कर सकते हैं। आप अपने रूम में बैठे हैं तो अगर आप सामने वाली दीवार पर एक्स बनाकर देखेंगे बन जाएगा। अगर आप क्या करें, सामने वाली दीवार से तो बनाकर देखेंगे, आप कॉर्नर से बनाकर देखें, ये जो कॉर्नर है ये और ये वाला जो कॉर्नर है ये, आपकी जो रू सामने जो वॉल है ये लेफ्ट टॉप मोस्ट कॉर्नर और जो आपकी बैक वाली जो रूफ है, रूफ नहीं फ्लोर है, सॉरी फ्लोर नहीं, जो आपकी बैक वाली वॉल है उसका जो कॉर्नर है, इन दोनों को अगर आप मिलाएंगे ना तो आपको मिलेगी सबसे लार्जेस्ट रोड जो कि आप एक क्यूबॉइड में फिट कर सकते हैं। मैक्सिमम लेंथ क्या होगी, वो होती है आपकी डायगोनल की। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, under root L square plus B square breadth का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर। ठीक है, और वॉल्यूम तो मैंने आपको बताया ही हुआ है। और अगर आप, मैंने बताया था कि नेक्स्ट जो फॉर्मूला है वो होगा क्यूब। क्यूब भी आप देख लिया, ऐसी शेप का होता है, ये साइड, ये साइड, ये साइड और ये साइड, ये स्क्वायर हो गया, ये हो गया आपका जो फ्लोर है वो स्क्वायर हो गया। अगर आपको इतनी ही जो लेंथ है, इस एस साइज की जो हाइट अगर आप देंगे तो ये एक बन जाएगा क्यूब। और क्यूब का एग्जांपल आपने देखा था डाइस, अगर आपने डाइस वाली वीडियो देखी ली है तो अच्छा है, नहीं तो उसको भी देख ले, रीजनिंग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। एक क्वेश्चन आता है वॉल्यूम का कि हम मोल्ड कर देते हैं, अगर एक क्यूब है, अगर एक क्यूब है उसको हम पिघलाकर मेल्ट करके एक स्फेयर में कन्वर्ट कर देते हैं या फिर एक क्यूबॉइड में कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये जो वॉल्यूम इन इनकी जो वॉल्यूम है ना वो सेम रहेगी, क्योंकि हमने क्या किया है, हमने मेल्ट कर दिया, मान लो कि लिक्विड फॉर्म में हो गया और होता भी लिक्विड सा ही फॉर्म है, तो आप ये कह सकते हैं कि जो क्यूब जो क्यूब वाला जो कंटेनर है ना, जो क्यूब वाला बॉक्स है ना, उसमें से जितना भी लिक्विड था ना उसको हमने उलट के एक क्यूबॉइड वाले या फिर एक स्फेयर में डाल दिया, स्फेयर वाले कंटेनर में डाल दिया, तो दोनों की जो वॉल्यूम है ना वो हमेशा सेम रहेगी। जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने वॉल्यूम समझाते हुए आपको बताया था। तो एक क्वेश्चन ये बनता है, तो इसमें क्या कहेंगे कि क्यूब की साइड दे रख, इसका एक का एरिया दे रखा होगा, एरिया नहीं मेजरमेंट, लेंथ या ब्रेथ, या फिर इसकी साइड दे रखी होगी। तो वो पूछ लेंगे आपसे कि इसकी लेंथ या ब्रेथ में से कोई एक बता दो, या फिर इसकी जो साइड है क्यूब की वो बता दो। इन तीनों में से मतलब कुछ भी एक, एक चीज़ पूछ लेंगे, ऐसा क्वेश्चन आता है। ऐसा ही एक सेम क्वेश्चन है कि एक ग्राउंड है, ग्राउंड में आप क्या करते हैं, डिग करते हैं, खोदते हैं, और आपने खोद, आपने डिग किया ग्राउंड में से, और जो मिट्टी थी ना उसका आपने ऐसे करके हेमिस्फीयर पहाड़ बना दिया। तो ऐसा कुछ करके क्वेश्चन आता है। इसकी हाइट वगैरह या एरिया वगैरह कुछ भी पूछ ले तो आप बता सकते हैं कि आपको पता है कि जो भी आपने डिग किया है, जो भी आपने सरफेस को खोदा है, उसकी वॉल्यूम और जो आपने बाहर मिट्टी डाली है उसकी वॉल्यूम दोनों की सेम है। चाहे उस बाहर वाली मिट्टी से आप कोई भी शेप बना दी थ्री डी, दोनों की जो वॉल्यूम है ना वो हमेशा इक्वल रहेगी। और जो वॉल्यूम वाले क्वेश्चंस जितने ट्रिकी लगते हैं, जितने मुश्किल लगते हैं आपको, सबसे ज़्यादा आस, आसान जो है, सबसे ज़्यादा जो इजी है ना, इन क्वेश्चंस को करने में आपको मज़ा आएगा। कैलकुलेशन में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि सिर्फ जो कमी रहती है वो रहती है कॉन्सेप्ट की। एरिया वाले में तो आपको खूब कैलकुलेशन करनी पड़ सकती है, अगर टोटल सरफेस एरिया पूछ ले, लेटरल सरफेस एरिया पूछ ले, लेकिन जो वॉल्यूम वाले जो क्वेश्चन है ना उसमें सिर्फ आपको डिवाइड करना होता है, कट करना होता है। सबसे आसान, आसान जो क्वेश्चन है वो आपके आएंगे वॉल्यूम वाले और बिल्कुल फटाफट हो जाएंगे। तो हमने आज क्यूबॉइड के देख लिए सारे के सारे एरिया जो भी फॉर्मूले होते हैं। अगर आप इन जो फॉर्मूलेज हैं आप पुट कर दीजिए, length is equal to breadth is equals to height is equals to side कर लीजिए, या फिर आप एज ई कर लीजिए, या फिर किसी फॉर्मूले में ए भी लिखा हुआ आता है कि जो वॉल्यूम है वो ए क्यूब है, ऐसा भी लिखा हुआ आता है। क्योंकि अगर आप इसको ए मानते हैं, A into A into A, तो ए क्यूब तो आना ही है। और जिसका जो फॉर्मूला है डायगोनल का वो क्या हो जाएगा, under root A square plus A square plus A square क्या बन जाएगा। अगर आप simply A square A square plus A square करते हैं तो कितना आता है, थ्री ए स्क्वायर आता है। तो ये अंडर रूट में है, तो अंडर रूट थ्री और ए स्क्वायर जो है ना वो बाहर को आ जाएगा। आपको पता है जब हम अंडर रूट ए स्क्वायर करेंगे तो वो बाहर को आ जाएगा।
तो जब आपका ये थर्ड वाला जो फॉर्मूला है ना वो आपको हो जाएगा अंडर रूट थ्री इंटू ए, या फिर आप इसको यूँ लिख लीजिए कि ए अंडर रूट थ्री, तो ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगा अगर आप ऐसे लिखते हैं तो, याद करने में भी और सॉल्व करने में भी। ऐसे ही जो लेटरल सरफेस एरिया है वो देखते हैं, two into L plus B क्या हो जाएगा, ए प्लस ए कितना होता है टू ए इंटू एच, वो भी आपकी ए ही है, तो ये क्या हो जाएगा टू इंटू टू फोर और A into A A square, four A square क्या हो गया आपका लेटरल सरफेस एरिया हो गया। ये बताया था मैंने आपका अंडर रूट थ्री इंटू ए, और जो सेकंड वाला है वो क्या हो गया फोर ए स्क्वायर, और जो टोटल सरफेस एरिया है वो क्या हो जाएगा two into L into B, मतलब कि ए इंटू ए कितना क्या हो जाएगा, ये सारा क्यूब के बारे में बता रहा हूँ, ए स्क्वायर हो जाएगा, और इसके बाद भी बी एच मतलब कि ए इंटू ए, फिर दोबारा से ए स्क्वायर, फिर दोबारा से ए स्क्वायर, क्या आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर आ जाएगा, और ऊपर इंटू टू है, इसके बारे में बात कर रहा हूँ, और ये थ्री लिखा हुआ है, two into three six A square, तो जो टोटल सरफेस एरिया है वो आपका बन जाएगा six A square. I hope कि सबको समझ आ रहा होगा। थोड़ा सा इसमें दिक्कत हो रही है कि आपको वर्ड्स के ऊपर वर्ड्स लिखना पड़ रहा है मुझे, वरना समझाने में मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई दिक्कत हुई होगी समझने में। तो क्यूबॉइड से आप क्यूब के फॉर्मूलाज को भी आप ड्राइव कर सकते हैं अगर आपको क्यूबॉइड के फॉर्मूलाज अगर याद है। मैं कहूँगा कि आप दोनों के ही याद कर लीजिए, ड्राइव करने में टाइम लगता है और फिर बाद में सोल्व भी करना होता है, तो आपको याद कर लेने होंगे, समझ आपने लिया है। अगर बाय चांस आपको याद नहीं आता तो आप इजीली ड्राइव कर सकते हैं। Total surface area six into H का square, six A square, lateral surface area, या फिर हम कहें कि इसे कर्व सरफेस एरिया या फिर area of four walls, area of four walls, और जो डायगोनल है under root three into A, और जो वॉल्यूम है ए क्यूब। तो आपने दो शेप बिल्कुल अच्छे से समझ ली है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अगर कोई पेंटर से पेंट कराने के लिए कहे तो आप याद रखें कि लेटरल सरफेस एरिया जो है ना, वो बिल्कुल भी आंसर नहीं होगा, क्योंकि जल्दी जल्दी में हम यही करते हैं कि लेटरल सरफेस एरिया लगा देते हैं और हम रूफ को ऐड करना भूल जाते हैं। तो इस केस में या तो आप लेटरल सरफेस एरिया में रूफ को ऐड करें, नंबर वन एक सॉल्यूशन ये है, और नंबर टू कि आप टोटल सरफेस एरिया में से माइनस कर दें फ्लोर का एरिया, तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। अगर कोई अपने रूम को पेंट करा रहा है तो कितने एरिया पर उसे पेंट करना होगा और उसी के हिसाब से कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही, और इसके बाद हम नेक्स्ट जो क्लास है उसमें हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, और जो शेप्स हैं जो बाकी बची हुई है उनको भी मैं समझाऊंगा, तो आप चिंता ना करें। All the best, thank you. अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।